गाइस आपका एक बार फिर से स्वागत है और ये अपने pashupalan का Model paper सेकंड जो कि इंपॉर्टेंट है पशु परिचर भर्ती के लिए। इसके अलावा कृषि पर्यवेक्षक और अन्य जितने भी एग्जाम जिनमें आपके pashupalan पूछा जाता है उनके लिए। तो सबसे पहले नंबर पे अपने क्वेश्चन है, कुक्कुट परियोजना निदेशालय स्थित है। कुक्कुट परियोजना निदेशालय आपको बताना है कहाँ स्थित है, बेंगलोर में, हैदराबाद में, मेरठ में, उपरोक्त सभी। तो बताइए देखिए कुक्कुट परियोजना निदेशालय कहाँ पे है? यह है अपने हैदराबाद में। कहाँ पे है? हैदराबाद में। आपको अच्छे से ध्यान रखना है। इसके अलावा बेंगलोर में क्या है? बेंगलोर में है पशु विज्ञान एवं पशु पोषण परियोजना निदेशालय। आपको अच्छे से ध्यान रखना है, पशु विज्ञान एवं पशु पोषण परियोजना जो निदेशालय है ये कहाँ पे है? बेंगलोर में है। नेक्स्ट अपन बात करें क्वेश्चन की तो मेरठ की, तो गो पशु परियोजना निदेशालय है ये मेरठ में। क्या? गो पशु परियोजना निदेशालय यदि आपसे पूछ ले तो ये कहाँ पे है? मेरठ में। ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने दूध में प्रोटीन किस अवस्था में रहता है? आपको बताना है कि दूध में प्रोटीन किस अवस्था में रहता है, निलंबन अवस्था में, कोलाइडल अवस्था में, घुलनशील अवस्था में और ठोस अवस्था में। तो कौन सी अवस्था में रहता है दूध में प्रोटीन? कोलाइडल अवस्था में रहता है। और जो कोलाइडल अवस्था है उसको अपन पाइस अवस्था भी बोलते हैं। पाइस अवस्था भी आपको ध्यान रखना है, कोलाइडल को ही बोलते हैं। तो दूध में प्रोटीन कोलाइडल अवस्था में रहता है। इसके अलावा यदि बात करें निलंबन अवस्था में, तो देखिए दूध में यदि वसा की बात करें तो वसा है दूध में निलंबन अवस्था में रहती है। किस अवस्था में? निलंबन अवस्थाओं में रहती है। यह आपको ध्यान रखना है। यदि आपसे पूछ ले दूध में वसा किस अवस्था में रहती है तो निलंबन अवस्थाओं में रहती है। कौन सी अवस्था में? निलंबन में। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन की बात करें तो दूध का सफेद रंग होता है। आपको बताना है दूध का सफेद रंग है किसके कारण होता है? कैरोटीन के कारण, केसिन के कारण, वसा के कारण और खनिज लवण के कारण। तो बताइए देखिए दूध का जो सफेद रंग है वो किसके कारण होता है? ये होता है केसिन प्रोटीन के कारण। किसके कारण? केसिन प्रोटीन के कारण दूध का रंग सफेद होता है। इसके अलावा दूध का पीला रंग आपसे पूछ ले, कैसा रंग? दूध का पीला रंग किसके कारण होता है? तो कैरोटीन के कारण दूध का पीला रंग होता है। ये भी आपको ध्यान रखना है। पीला पूछ ले तो कैरोटीन और सफेद रंग पूछ ले तो केसिन प्रोटीन के कारण। नेक्स्ट अपने क्वेश्चन है, गाय के दूध में एसएनएफ पदार्थ होता है। एसएनएफ मतलब वसा रहित जो ठोस पदार्थ है ये कितना होता है ये आपको बताना है। ऑप्शन अपने पास है आठ पॉइंट पांच परसेंट, नौ पॉइंट जीरो परसेंट, आठ पॉइंट सात परसेंट और दस परसेंट। तो बताइए देखिए गाय के दूध में वसा रहित जो ठोस पदार्थ यानी एसएनएफ होता है वो कितना होता है? आठ पॉइंट पांच परसेंट। कितना? आठ पॉइंट पांच परसेंट। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है जो टोंड दूध होता है उसमें भी आठ पॉइंट पांच परसेंट ही एसएनएफ पदार्थ होता है। किसमें? टोंड दूध में भी आठ पॉइंट पांच ही होता है और गाय के दूध में भी आठ पॉइंट पांच ही है एसएनएफ होता है। इसके अलावा बात करें नौ परसेंट, तो नौ परसेंट किसमें होता है? ये होता है आपके भेड़ बकरी और जो भैंस का दूध होता है। किस किस में? भेड़ ले लो, बकरी ले लो और जो भैंस है इसके दूध में एसएनएफ पदार्थ आपसे पूछ ले तो नौ परसेंट होता है। भेड़ बकरी और भैंस के दूध में एसएनएफ पदार्थ कितना होता है? नौ परसेंट। इसके अलावा आठ पॉइंट सात परसेंट है जो सपरेटा दूध होता है उसमें होता है एसएनएफ पदार्थ। कौन से किसमें? जो सेपरेटा दूध होता है उसमें एसएनएफ पदार्थ आपसे पूछ ले वसा रहित ठोस पदार्थ तो आठ पॉइंट सात परसेंट होता है। तो अच्छे से ध्यान रखिएगा, इनमें कंफ्यूज मत होइएगा। यदि गाय का दूध पूछ ले तो आठ पॉइंट पांच परसेंट एसएनएफ पदार्थ होता है, भैंस के में नौ परसेंट होता है और सेपरेटा दूध में आठ पॉइंट सात परसेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट अपने क्वेश्चन है, दूध का अपेक्षित घनत्व ज्ञात किया जाता है। दूध का अपेक्षित घनत्व है किससे ज्ञात किया जाता है? ब्यूटायरोमीटर से, लेक्ट्रोमीटर से, टेंसियोमीटर से, एनीमोमीटर से। तो बताइए देखिए दूध का जो अपेक्षित घनत्व है ये किससे ज्ञात करते हैं अपन? ये करते हैं अपन लेक्टोमीटर से। किससे ज्ञात करते हैं दूध का अपेक्षित घनत्व? लेक्टोमीटर से। इसके अलावा ब्यूटायरोमीटर से क्या करते हैं? ब्यूटायरोमीटर से अपन वसा का परीक्षण करते हैं। क्या करते हैं? ब्यूटायरोमीटर से वसा परीक्षण करते हैं। क्वेश्चन है दुग्ध दोने की सर्वोत्तम विधि है, आपको बताना है दूध दोने की सर्वोत्तम विधि कौन सी है? चुटकी विधि, पूर्णहस्त विधि, अंगूठा विधि और मशीनों द्वारा। तो कौन सी विधि सबसे अच्छी है दूध दोने की? पूर्णहस्त विधि। आपको अच्छे से ध्यान रखना है, पूर्णहस्त विधि है दूध दोने की सबसे अच्छी विधि है, जिसको अपन पिस्टिंग मेथड या फिर फुल हैंड मिल्किंग मेथड भी अपन बोलते हैं। इसके अलावा चुटकी विधि है, ये अधिक समय लगता है इसमें दूध दोने में, और छोटे पशु हो गए जैसे भेड़ बकरी, इनका दूध अपन चुटकी विधि से दो सकते हैं, जिसको स्ट्रिपिंग मेथड भी बोलते हैं। अंगूठा विधि है, ये दोषपूर्ण विधि है, आपको ध्यान रखना है। अंगूठा विधि है ये दोषपूर्ण विधि है, इससे क्या होता है, थनों में घाव हो जाता है अंगूठा विधि से। अंगूठा विधि दोषपूर्ण विधि है। और सबसे अच्छी विधि कौन सी है? पूर्णहस्त विधि है, ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। नेक्स्ट अपने क्वेश्चन है टेबल क्रीम में वसा प्रतिशत होता है। टेबल क्रीम मतलब जो पतली क्रीम है उसमें आपको वसा प्रतिशत बताना है। पतली क्रीम हो गई उसमें आपको वसा प्रतिशत बताना है कितना होता है, दो से पंद्रह परसेंट होता है, अट्ठारह से पच्चीस परसेंट, पच्चीस से पैंतालीस परसेंट और पैंतालीस से अधिक है। यहाँ पे पैंतालीस परसेंट से अधिक यहाँ पे है। तो कितना होता है टेबल क्रीम में वसा प्रतिशत? ये होता है अपने अट्ठारह से पच्चीस परसेंट। आपको अच्छे से ध्यान रखना है, टेबल क्रीम आपसे पूछ ले, टेबल क्रीम का मतलब हो गया पतली क्रीम, तो उसमें कितनी परसेंट वसा होती है? अट्ठारह से पच्चीस परसेंट। इसके अलावा यदि पच्चीस से पैंतालीस परसेंट वसा है तो उसको अपन क्या बोलेंगे, वो होती है अपने मध्यम या फिर व्हिपिंग क्रीम। कौन सी? मध्यम या फिर व्हिपिंग क्रीम यदि आपसे पूछ ले वसा प्रतिशत तो पच्चीस से पैंतालीस परसेंट आएगा। इसके अलावा जो गाढ़ी क्रीम होती है उसमें पैंतालीस परसेंट से अधिक वसा होती है। अच्छे से ध्यान रखिएगा, पतली क्रीम हो गई तो उसमें अट्ठारह से पच्चीस परसेंट वसा होता है। मध्यम जो क्रीम होती है या व्हिपिंग जो क्रीम होती है उसमें अट्ठारह से पैंतालीस, और जो गाढ़ी क्रीम होती है उसमें पैंतालीस परसेंट से अधिक वसा होता है। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, भैंस के दूध से कितना प्रतिशत छेना प्राप्त होता है, ये आपको बताना है। कितना भैंस के दूध से कितना प्रतिशत छेना प्राप्त होता है ये बताना है। ऑप्शन अपने पास पांच परसेंट, चौदह परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट। तो बताइए देखिए भैंस के दूध से कितने प्रतिशत छेना प्राप्त होता है? बीस परसेंट। कितना? भैंस के दूध से बीस परसेंट छेना प्राप्त होता है। यदि आपसे पूछ ले गाय के दूध से कितने परसेंट छेना प्राप्त होता है तो चौदह परसेंट। गाय के दूध से चौदह परसेंट छेना प्राप्त होता है, जबकि भैंस के दूध से बीस परसेंट छेना प्राप्त होता है। नेक्स्ट अपने क्वेश्चन है, मुर्गी में बच्चे देने की क्रिया कहलाती है। मुर्गी है उसमें बच्चे देने की क्रिया आपको बतानी है, काविंग, लेम्बिंग, हेचिंग, किडिंग। तो बताइए देखिए जो मुर्गी होती है उसमें बच्चे देने की क्रिया क्या कहलाती है? हेचिंग कहलाती है। आपको अच्छे से ध्यान रखना, मुर्गी में बच्चे देने की क्रिया होती है उसको अपन हेचिंग बोलते हैं। इसके अलावा किडिंग किसमें बोलते हैं? बकरी में बच्चे देने की जो क्रिया होती है उसको अपन किडिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं बकरी में बच्चे देने की क्रिया को? किडिंग। इसके अलावा लेम्बिंग किसको बोलते हैं? भेड़ में बच्चे देने की जो क्रिया होती है उसको अपन लेम्बिंग बोलते हैं। काविंग किसको बोलते हैं? गाय और भैंस है उसमें बच्चे देने की क्रिया को काविंग बोलते हैं। किसमें? गाय प्लस जो भैंस है उसमें बच्चे देने की क्रिया को अपन क्या बोलते हैं? यहाँ पे बोलते हैं अपन काविंग। ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट अपने क्वेश्चन है, सुअर का बधियाकृत नर कहलाता है। सुअर है उसका बधियाकृत नर क्या कहलाता है? वीडर, बुलक, इसके अलावा केपन, स्टेग। तो बताइए देखिए सुअर का बधियाकृत नर क्या कहलाता है? स्टेग कहलाता है। क्या कहलाता है? सुअर का बधियाकृत जो नर है उसको स्टेग बोलते हैं। इसके अलावा केपन किसको बोलते हैं? मुर्गी का जो बधियाकृत नर है उसको अपन केपन बोलते हैं। किसका? मुर्गी का बधियाकृत नर केपन कहलाता है। वीडर किसको बोलते हैं? जो भेड़ है, भेड़ का बधियाकृत जो नर है उसको अपन वीडर बोलते हैं। किसको? भेड़ के बधियाकृत नर को वीडर बोलते हैं। इसके अलावा गाय और भैंस है उनका जो बधियाकृत नर होता है उसको अपन क्या बोलते हैं? बुलक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बुलक बोलते हैं। ये भी आपको ध्यान रखना है। गाय और भैंस का जो बधियाकृत नर है उसको अपन बुलक बोलते हैं। सुअर का जो बधियाकृत नर है उसको स्टेग बोलते हैं। अच्छे से ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट अपने क्वेश्चन है, सर्वाधिक वसा भैंस की किस नस्ल के दूध में होती है? आपको बताना है सर्वाधिक वसा है भैंस की कौन सी नस्ल में होती है? मुर्रा, भदावरी, सूरती, मेहसाना। तो कौन सी भैंस की नस्ल है जिसके दूध में सर्वाधिक वसा होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भदावरी। भदावरी भैंस की जो नस्ल है इसके दूध में सर्वाधिक वसा होती है। वसा कितनी होती है? तेरह परसेंट। आपको अच्छे से ध्यान रखना है, भदावरी भैंस की नस्ल है जिसके दूध में सर्वाधिक वसा होती है और वसा कितनी परसेंट होती है? तेरह परसेंट। नेक्स्ट अपने क्वेश्चन है, बकरी को कहा जाता है। बकरी को क्या कहा जाता है यह आपको बताना है। गरीब की गाय, चलता फिरता फ्रीज, रनिंग डेयरी, उपरोक्त सभी। तो बताइए देखिए बकरी को क्या कहा जाता है? बकरी को ये सभी कहा जाता है, यानी डी ऑप्शन से हो जाएगा उपरोक्त सभी। बकरी को है गरीब की गाय भी कहा जाता है, चलता फिरता फ्रिज भी कहा जाता है और रनिंग डेयरी भी कहा जाता है। आपको अच्छे से ध्यान रखना है, ये सभी बकरी को कहा जाता है। गरीब की गाय ये महात्मा गांधी जी ने कहा था बकरी को, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट अपने क्वेश्चन है, निम्न में से बकरी की विदेशी नस्ल है। इनमें से आपको बकरी की विदेशी नस्ल आपको बताना है। ऑप्शन अपने पास है बारबरी, डोन, बीटल, चेंगू। तो बताइए देखिए इनमें से बकरी की कौन सी विदेशी नस्ल है? तो इनमें से देखिए जो डोन नस्ल है ये बकरी की विदेशी नस्ल है। कौन सी? डोन जो नस्ल है ये बकरी की विदेशी नस्ल है। अच्छे से आपको ध्यान रखना। बाकी और ये सब नस्लें भारतीय नस्ल है, लेकिन डोन नस्ल है ये विदेशी नस्ल है, अच्छे से ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट अपने क्वेश्चन है, भेड़ का साइंटिफिक नाम आपको बताना है। जो भेड़ है उसका साइंटिफिक नेम आपको बताना है। ऑप्शन अपने पास है ओविस एरिस, केप्रा हिरकस, गैलस डोमेस्टिक्स और बुवेलिस बुवेलिस। तो बताइए देखिए भेड़ का जो साइंटिफिक नाम है वो क्या है? ओविस एरिस है। क्या है? ओविस एरिस भेड़ का साइंटिफिक नाम है। इसके अलावा यह भी आपको ध्यान रखना है कि भेड़ में गुणसूत्र कितने होते हैं? टू एन बराबर चौवन होते हैं। कितने? भेड़ में गुणसूत्र चौवन होते हैं और भेड़ का साइंटिफिक नाम ओविस एरिस होता है। केप्रा हिरकस है, ये साइंटिफिक नाम होता है बकरी का। किसका? बकरी का साइंटिफिक नाम होता है केप्रा हिरकस। गेलस डोमेस्टिक्स है, ये मुर्गी का साइंटिफिक नाम है केप्रा हिरकस। इसके अलावा बुवेलिस बुवेलिस किसका होता है? ये भैंस का साइंटिफिक नाम है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट अपने क्वेश्चन है, भेड़ व बकरी का यौनारंभ समय है, यानी प्यूबर्टी टाइम आपको बताना है भेड़ और बकरी का। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन अपने पास है दस से बारह माह, पंद्रह से अट्ठारह माह, चौबीस से तीस माह और छत्तीस से बयालीस माह। तो बताइए देखिए भेड़ व बकरी का यौनारंभ समय यानी जो प्यूबर्टी टाइम है वो कितना होता है? तो भेड़ और बकरी का कितना होता है? पंद्रह से अट्ठारह माह। कितना होता है? पंद्रह से अट्ठारह माह होता है भेड़ और बकरी का। इसके अलावा जो भारतीय गाय है उसका प्यूबर्टी टाइम होता है चौबीस से और तीस माह। आपको अच्छे से ध्यान रखना है, भारतीय गाय का आपसे पूछ ले तो चौबीस से तीस माह है ये प्यूबर्टी टाइम या यौनारंभ का समय होता है। इसके अलावा बात करें भैंस की, तो भैंस का जो प्यूबर्टी टाइम होता है वो होता है छत्तीस से और बयालीस माह। कितना? छत्तीस से और बयालीस माह भैंस का होता है। चौबीस से और तीस माह भारतीय जो गाय है उसका होता है। और भेड़ और बकरी का कितना होता है? पंद्रह से अट्ठारह माह। क्वेश्चनों को आपको अच्छे से ध्यान रखना है। आज का अपना ये मॉडल पेपर कंप्लीट हो गया। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धीरे धीरे अपने क्वेश्चनों का लेवल भी इंक्रीज करेंगे और क्वेश्चन भी बढ़ाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।